शिवसेना उद्धव गुट के प्रमुख Uddhav Thackeray ने आज कहा कि वो हिंदुत्व के विचारक विनायक दामोदर सावरकर को अपना आदर्श मानते हैं। उद्धव ने Rahul Gandhi को चेतावनी देते हुए कहा कि सावरकर का अपमान बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हालांकि उद्धव ने राहुल का पक्ष भी लिया, ये भी कहा कि उन्हें जानबूझकर उकसाया जा रहा है। कहा कि राहुल जो सवाल उठा रहे हैं वो बिल्कुल सही है, लोकतंत्र की रक्षा के लिए सबको मिलकर काम करने की जरूरत है। आपको बता दें, संसद सदस्यता रद्द किए जाने के बाद मीडिया से बात करते हुए Rahul Gandhi ने कहा था कि मेरा नाम सावरकर नहीं है, मेरा नाम गांधी है और गांधी किसी से माफी नहीं मांगते। इस पर ही उद्धव का जवाब आया।
तुम्ही कन्याकुमारीपासून काश्मीरपर्यंत पोच-, गेलात, संजय राऊत तिकडे गेले होते, सोबत दिली होती, आम्ही सुद्धा तुमच्या सोबत राहिलो. पण आज जाहीर राहुल गांधींना मी सांगतोय की ही लढाई जी आहे ती लोकशाहीची लढाई आहे. कृपा करून नव्हे तर राहुल गांधींना मी जाहीरपणाने सांगतोय की सावरकर आमचं दैवत आहे, त्यांचा अपमान आम्हाला पटणारा नाही, अजिबात पटणार नाही. लढायचं असेल तर दैवतांचा अपमान आम्ही सहन नाही करणार अजिबात. म्हणून मी राहुल गांधींना सांगतोय की आपण एकत्र आलो आहोत जरूर, ते या देशाची लोकशाही वाचवण्यासाठी आलेलो आहोत, या देशाचं संविधान वाचवण्यासाठी आलेलो आहोत. त्याच्यामध्ये कुठे आता फाटे फुटू देऊ नका. मुद्दामून तुम्हाला डिवचलं जात आहे, तर आपला देश हुकुमशाहीकडे गेल्याशिवाय राहणार नाही, हे माझं स्पष्ट मत आहे. तुम्हाला पटतं की नाही तुम्ही मला सांगा.
कहाँ uh, Bhagwan Ram <laughs> and कहाँ these guys? The other day you said I am not apologize because I am not uh, uh, Savarkar. Do you know the contribution of people like uh, Savarkar ji?
अब बीजेपी बोल रही कि Rahul Gandhi ने माफी मांगना चाहिए, तो मूल सब्जेक्ट की माफी कौन मांगता है, उसका उदाहरण दिया कि गांधी माफी नहीं मांगता, मैं सावरकर नहीं मैं गांधी हूं, यहां से वो विषय खुला हुआ। और वो विचारधारा कांग्रेस की हमेशा रही है, इस देश के सर्वधर्म समभाव को, और गांधी कभी माफी नहीं मांगे क्योंकि गांधी गलती नहीं करता, गांधी का समर्पण देश के हित में है। और उनकी विचारधारा क्या है वो उनकी विचारधारा रखेंगे, हमारी विचारधारा क्या है, हमारी पार्टी की विचारधारा हमने रखी है।
दिल्ली आबकारी घोटाला मामले में बीआरएस नेता के कविता की ईडी के समन को चुनौती देने वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट के कविता की याचिका पर विचार करने को तैयार हो गया है।
కేంద్ర ప్రభుత్వం పైన ఖచ్చితంగా ఒత్తిడి ఉంటుంది అనేటటువంటిది మా సిద్ధాంతం.
इस तरह की और भी याचिकाओं को कोर्ट ने एक साथ ले लिया है।
దానికోసమే ఇవాళ చేయడం జరిగింది. దీని తర్వాత కూడా ఇంకా అనేక రకాలైనటువంటి కార్యక్రమాల్ని మేము రూపొందిస్తాం.
कोर्ट इस बात पर विचार करेगा कि पूछताछ के लिए महिलाओं को प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी दफ्तर बुलाया बुलाया जाना ठीक है या नहीं।
ఆ రూపొందించినటువంటి అన్ని కార్యక్రమాల్లో కూడా అన్ని పొలిటికల్ పార్టీస్ని ఇన్వాల్వ్ చేసేటటువంటి ప్రయత్నం తప్పకుండా చేయడం.
इस मामले पर तीन हफ्ते बाद सुनवाई होगी। हालांकि फिलहाल कविता को ईडी द्वारा दिए गए समन पर रोक नहीं लगाई गई है।
కేంద్ర ప్రభుత్వం పైన ఖచ్చితంగా ఒత్తిడి ఉంటుంది అనేటటువంటిది మా సిద్ధాంతం.
आपको बता दें, इस मामले में ईडी ने भी एक कैविएट दायर किया है की है सुप्रीम कोर्ट में और कहा है कि कोई भी आदेश जारी करने से पहले उसकी दलील को भी कोर्ट जरूर सुने।
దానికోసమే ఇవాళ చేయడం జరిగింది. దీని తర్వాత కూడా ఇంకా అనేక రకాలైనటువంటి కార్యక్రమాల్ని మేము రూపొందిస్తాం. ఆ రూపొందించినటువంటి అన్ని కార్యక్రమాల్లో.
కూడా అన్ని పొలిటికల్ పార్టీస్ని ఇన్వాల్వ్ చేసేటటువంటి ప్రయత్నం తప్పకుండా చేయడం.
दिल्ली शराब घोटाले के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा कदम उठाया है। हालांकि के कविता जो बीआरएस की नेता हैं और जो मुख्यमंत्री हैं तेलंगाना के केसीआर उनकी बेटी हैं, उनको किसी तरह की राहत नहीं दी है, यानी उनके जो समन ईडी का था उस पर स्टे नहीं किया है, किसी तरह के आदेश जारी नहीं किए हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में विचार करने की सहमति जताई है कि वो ये देखेगा कि क्या किसी महिला को ईडी जो है वो अपने दफ्तर में पूछताछ के लिए समन कर सकती है, नहीं कर सकती है। तीन हफ्ते के बाद इस मामले में सुनवाई होगी और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को नलिनी चिदम्बरम की याचिका के साथ जोड़ दिया है। यहाँ पर मुद्दा ये था कि के कविता को ईडी ने समन किया था। के कविता सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी और मांग की थी कि समन पर रोक लगाई जाए, उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई पर भी रोक लगाई जाए, क्योंकि एक महिला होने के नाते उनसे ईडी में दफ्तर में बुलाकर पूछताछ नहीं कर सकती, बल्कि उनके घर पर आकर पूछताछ कर सकती है। सीआरपीसी के प्रावधानों का हवाला उन्होंने दिया था। तो इस पर सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अजय रस्तोगी की बेंच ने सुनवाई की। ईडी की तरफ से इसका विरोध किया गया। ईडी की तरफ से सॉलिसिटर जनरल और एएजी एसवी राजू ने विरोध किया और कहा कि सीआरपीसी जो है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, उसके प्रावधान ईडी यानी पीएमएलए पर लागू नहीं होते हैं और ईडी को लेकर जो शक्तियों को लेकर पीएमएलए के मामले में सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आ चुका है और ये तमाम चीज़ों को वो नकार चुका है। ऐसे में जो कविता है उनकी याचिका पर सुनवाई नहीं होनी चाहिए। दूसरी तरफ कविता की तरफ से कपिल सिब्बल लगातार कह रहे थे कि ऐसा नहीं हो सकता, ये समन जो है जांच से पहले की बात ईडी कर रही है कि जांच का चरण है, गिरफ्तारी का चरण नहीं है, लेकिन ये गिरफ्तारी से पहले का चरण है। उनको एक तरीके से अभियुक्त आरोपी इस केस में बताया गया, भले ही जो कंप्लेंट थी उसमें उनका नाम नहीं था, लेकिन उनको सबूत उनसे मांगे जा रहे हैं, उनसे समन किया जा रहा है। ऐसे में इस पर विचार होना चाहिए और ईडी इस तरीके से बुला नहीं सकती है। ये एक ऐसा पहलू है जिस प्रक्रिया को लेकर कोई स्पष्टता नहीं है कि समन की प्रक्रिया जो है वो किस तरीके से होनी चाहिए, इस पर सुप्रीम कोर्ट विचार करे। सुप्रीम कोर्ट ने सहमति जताई है कि वो इस पर विचार करेंगे। हालांकि किसी तरह का स्टे, किसी तरह की रोक नहीं लगाई है, यानी कविता के समन पर रोक नहीं है ईडी के द्वारा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो इस लीगल पहलू पर, एक कानूनी पहलू पर जाके जांच जरूर करेगा, विचार करेगा कि क्या किसी महिला को ईडी अपने दफ्तर में बुलाकर पूछताछ कर सकती है, क्योंकि याचिकाकर्ता ये कह रही हैं कि ये सीआरपीसी जो है उसके प्रावधान का उल्लंघन है, लेकिन ईडी कह रही है कि सीआरपीसी पुलिस पर लागू होती है, ईडी जो है पुलिस अफसर नहीं है, ईडी के जो अधिकारी हैं उनको ये अधिकार है कि यहाँ पर पूछताछ कर ले और ये प्रक्रिया पूरी तरह साफ है, किसी तरह का कोई झोल नहीं है। तो बहरहाल अब सुप्रीम कोर्ट तीन हफ्ते के बाद इस मामले में अहम सुनवाई करेगा। नई दिल्ली से आशीष भार्गव, NDTV India.
सुप्रीम कोर्ट ने आज एक अहम आदेश देते हुए कहा कि किसी कर्जदार के बैंक खाते को ब्लैकलिस्ट करने से पहले उसे सुनवाई का मौका मिलना चाहिए और यदि ऐसी कार्रवाई की जाती है तो एक तर्कपूर्ण आदेश का पालन होना चाहिए। इस मामले में चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने तेलंगाना हाईकोर्ट के एक फैसले को कायम रखते हुए कहा कि खातों को ब्लैकलिस्ट करने से उधारकर्ताओं के लिए दूसरी मुश्किलें भी खड़ी हो जाती हैं, इसलिए उन्हें सुनवाई का एक मौका जरूर मिलना चाहिए।